इतना सारा लोग के ले जाएंगे इतना अच्छा पानी भरा हुगा है यहां पर तो दर्शकों फिलाल अभी हम इतने पौधों को लेकर जाते हैं यह 30 से 30 पौधे होंगे नमस्कार दर्शकों आप सभी लोगों का मेरे यूटीब चैनल में बहुत दोस्वागत है अभिनंदन है चंदन है बंदन है बंदन है बंदन है गैंग कुछ ऐसा सीन हादा सकों क्योंकि कि आज हम बहुत जल्दी सुबह उठकर इधर रोड तरग भूमने के लिए आए हुए हैं मैं 5 बजे करीब उड़ गया था और 5 बजे घर से निकल गया था काफी ठड़ लग रही थी लेकिन मैंने एकसरसाइज करना सुरू करा फिर गर्मी लगने लगी तो मैंने स्वेटर निकाल दिया सठ निकाल दिया और ऐसे ही दोड़ रहा था अभी मैं गाउं से लगभग डेड़ किलोमीटर की दूरी पर यहां पूल के पास आया हुआ हुआ हूँ अब यहां से हम बगीचे के तरफ जाएंगे वहां पिनाएंगे हर रोज की तरह और नहा के घर जाएंगे दर्सको अभी फिर से 10-15 मिनट रेश्ट करने के पाद हमें काफी ठंड लग रही है इसलिए हम स्वेटर पहन लिए है ठंड की वज़े से मिरा हाथ ठंड़ा पढ़ते जा रहा है लेकिन मज़ा काफी आ रहा है दर्सको यहां का सांध भरा महौल सुबह सुबह घर से निकल कर आईए और यहां थोड़ा से पांच मिनट बैठिए सांथ होकर चुड़ियों की मधूर वाज सुनिए और दर्शकों अभी हम नंगे पैर आए हुए हैं अब ऐसे ही हम बगीचे चलते हैं चलिए यहां पूल से दोड़ते हैं और सीधा बगीचे में पहुंचते हैं कि यह रहापना पूल कि यूशल दौड़ते हैं और बगीचे में पहुंचते हैं चलिए वो तो दर्शकों कुछ इस तरीके से हम पहुंच चुकिए अपने बगीचे अब हिच्छे में अपना बोर है चल रहा है अब यहां ऑना आते हैं नाउट हो दर्शा को भी साथ बज़ रहे हैं देखिए सुरज भगवान निकल चुके हैं दर्शान कर लीजिए दर्शा को हमें बहुत जादा ठंड लग रही है और मैं नहाद होके अभी प्रेश हो चुका हूँ दूप सेखेंगे अभी 10-15 मिनट फिर घर की और चलेंगे हैं मेरा सिर जीला है जिसे पूंच लेता हूँ तो चलिए दर्शा को अब घर की और निकलते हैं और दर्शा को अभी हम पहुंच चुके हैं घर नास्ता पानी करते हैं फिर देखते हैं क्या करना है आज अपने को दर्शा को अभी सुबे के साड़े नव बज रहे हैं और मैं घर से चाय नास्ता पानी करके वापस अपने बगीची आ चुका हूँ इधर आप मेरे पीछे सारे देख सकते हैं भैंस जो हैं बड़ा के अंदर सुकी घास खा रही है पैरा और अभी हम अंदर जाते हैं बगी सबजी लेने के लिए साध तक दादी है मेरे ख्यास से जो हमेशा आठे हैं सबजी लेने के लिए वही तो अंदर जाते हैं कैस जा रहे हैं लिए है देखतें भर 12 मिया अय're high यह देखिए मैं लों कि इतना सारा लो के लन जाएंगे कि हो दादी आज काते हैं सब लोग ग्रेले जा था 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 आज तोड़े हाँ नहीं आज तोड़े हाँ नहीं खाना काते कि आधा किलो हो जाहिका आजा कि चल ठीक है अब कले जबे अब कले जबे बता माटा माटर माटर है ले पूछ वे आंदे लावकी केटी हो जाए एक दो ती चार पांच छे साथ नो देज क्यारा बारती रह चरुदा पंदरा सुला सात्रह बीश्ठी है लगभग का तो और सेमी वगेरा कुछ नहीं लागे सेमी अभी हम अपने दादी के लिए सेम तोड़ने के लिए आ रहे हैं इधर लगभग मेरे को एक किलो सेम तोड़ना है और इस थैले में रखते जाना है थैला नीचे रख देते हैं और एक हांच से हम सेम तोड़ते जानें बहुत अच्छा लगता है इसका सब्जी अगर आप बनाने में एक्सपर्ट है तो सेम का सब्जी बहुत ही स्वाधिश्ट बनता है आगने येधे घी ता है नागना है फोन्ता है कर लगतो है झाल है ये दो कि त Latino को कि ये तो न हो से आज क ότι हुट है ख forests अगा था ये ये चैज मतिकिक साता है पाज़ा सेम इसका साइज देखिए ये कितना बतला है और दर्शकों ये देखिए इन्हें लग भग आधा किलो के आसपास सेम तोड़ लिया है चुटा चुटा है सेम नहीं तो और तोड़ते हैं देखते हैं कितना होता है आधा किलो हो जा रहा है ठीक है आधा किलो लेगन भी आ चुका है अगर दादी यहां धनिया से जड़ को तोड़ दिये हैं ऐसे प्रेस प्रेस को कि जाएंगे धनिया हुआ है तो यहाँ पर हैं तो चलिए दे देते हैं आजाओ सारी आजाओ सारी अधर से लो आजाओ सारी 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 कि देखिए अपना काम हो गया अभी अपना मस्त खाएंगे दशकों अभी मुझे बगीजे से वापस अपने बाड़ी के पास आना पड़ रहा है बाड़ी में पिछले साल का बैगन भचा हुआ है वहाँ से मेरे को बैगन 3-4 किलो तोड़ना है और इस थेले में भाते जाना है दादी और मेरे पिता जी अभी भी बखीजे में हैं और मुझे 10 मिनट पहले ही भेज दी हैं और मैं यहां तोड़ते रहूँगा उनके आने से पहले और 3-4 किलो तोड़के रहूँगा तो अभी तुरंद पहुंचते हैं बाड़ी में वहां बैगन तोड़ते हैं फिर आएंगे फिर पिता जी लोग को दे देंगे बैगन ठीक है तो चलिए जल्दी पहुंचते हैं अपने बाड़ी के पास और दर्शकों यह देखे बाड़ी का सिस्टम एक काटे की टगाली से इससे धब दिये हैं ताकि जानवार इधर अंदर ना कुछ सके और अपना यह दर्वाजा खोलते हैं बास्क दर्वाजा इधर टमाटर वागे लगाया थे बरबटी लगाया थे वो सब खतम हो चुका ह है और इधर आप देख सकते हैं कि इस तरीके से बैगान लगा हुआ है इस देखिए यहां से अपने को बैगान तोड़ना है आगे में और है कि चलिए भी तुरं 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 बैगान तोड़ते हैं कर दुब मैं आप लोग बता दूं कि यहां जो अपना बारी है यहां पर सब्जिया तो लगाते हैं लेकिन पाने से कोई वयोस्ता नहीं है नल या बोर कुछ भी नहीं है तो बरशाथ के टाइम यहां सब्जिया लगाते हैं और बारिज शबजी ऐसे ही खलने पूलने सकते हैं लेकि baaris कि खतम होती है यह सूखने लग जाते हैं इधर यूवर्पटी और यूवग मह always Lei चुके हैं लगए कर रोले महिने में बिच बीच में वारिस ही जाता है तो यह जिंदा रहते हैं और अब अभी देखिए ना जन्वरी चल रहा है और बीच-बीच में बारिस होई ही जाता है इतना तक मॉइस्चर इस जमीन में पढ़ा रहता है तो कोई दिक्कद नहीं रहता और बैगन के पौधे मर्दे नहीं है जल्दी कि यह एक महिने में अगर एक बारिस थोड़ा सा बारिस हो गया तो चल जाता है अभी तो फिला लोस गिर जाता है रात-रात को तो और दिक्कद नहीं रहता यह सी वह से ही अपना गुजारा कर लेते हैं और देखिए कि इस तरीके से अभी फले हुए है और दर्शकों यह हुए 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 ह और दर्शकों अभी हम दादी को ब्राउत छोड़ने के लिए जा रहे हैं यह देखिए सब्जी के साथ अब यहां से हम निकलते हैं घर की और अब इधर देख सकते हैं दर्शकों किस तरीके से कोईला कोड़ाई कर रहे हैं तो अब इधर एक गड़ा है जहां पर मस्त पानी भरा हुआ है निला निला तो बस उसी को देखकर आते हैं नहाते बनेगा तो आज यह कल की डेट में नहाने के लिए आएंगे तो चलिए अभी कि यह देखिए द्रशकों कितना अच्छा पानी भरा हुआ है यहां पर कि यहां से आप कोद कोद कर नहा सकते हैं यहां पर नहाने के लिए जरूर आएंगे हम अब यह तलाब देखने वाला काम तो कंप्लीट हो चुका है तो किसी दिन इसमें नहाने के लिए जरूर आना है तो चलिए अब सीधा बाय की स्टार्ट करते हैं और घर की और निकलते सब कुई यहाँ देखिए छोटा सा पहार से हम नीचे उतर रहे हैं सामने वाला पहार का सीन देखिए यहां से बाइक बंग कर देते हैं यह उतरता है बच्पन की दिनों में हम यहां चलाने के लिए आते थे और यहां घाटी में चड़ाते टाइम हैं बहुत दिक्कत होता था लकिन चरते टाइम ऐसे ही हराम से उतरते थे यह ना चली अभी स्टार्ट करना पड़ेगा और दर्शकम अभी हम वापस अपने बगीजी आ चुके हैं और अभी टाइम हो रहा है एक बज के चालीस मिनट ठीक है तो एक गेड़ घंटे यहां बैठते हैं उसके बाद तीन बज़े से काम करने के लिए जाएंगे दर्शकम अभी साम के साथे चार बज रहे हैं और इधार मेरे पीछे में देख सकते हैं सूरज काफी नीचे चले गया है और थोड़ी देर में डूबने वाला है तो मैं सोच रहा हूं क्यों ना भी आदा घंटा गोभी का पौधा लगाने के काम करा जाएं कल तो हमने मिर्ची का पौधा लगा दिया जहां पर गोभी लगाने वाले थे तो अब अंदर साथ जाएंगे और कम से कम 20 से 25 गोभी का पौधा लगाएंगे तो सबसे पहले अपने को करना क्या है दो बाल्टी लेना है बाल्टी पकड़ लिए एक फोड़ा अपना चलिए अब इन दोनों बाल्टी में अच्छे से खाद भरेंगे और फिर गोभी का पौधा उखाड़ेंगे और लगाएंगे तो दर्शकों यह देख सकते हैं दो बाल्टी भर चुका है अब इसे लेकर चलते हैं अंदर साइड और गोभी का पौधा लगाएंगे अब भी पकड़ लेते हैं ताकि हम इससे खोदते जाएं और गोभी का पौधा लगाते जाएं चलिए इस सब को लेकर चलते हैं अंद काफी सांदार तरीके से बड़े हो रहे हैं यह जो हम टमाटर मेरिची गोभी का जो नरसरी लगाए हैं यहाँ पे आ चुके हैं तरी देखिए काफी सारा मेरिची का पौधा काल उखाड़ा गया है और यहाँ पे लगाया गया है और कल दर्शकों यहाँ पे जो मिर्ची का पौधा लगा रहे थे ना तो हम सबसे पहले सबको उखाड़ लिए जितना लगाना था और इसमें डालते गया डालते गया और धीर धीर लगा रहे थे लगा रहे थे तेड़ से दुघंटा लग गया लगाने में तो जिसको लगान अच्छी बात है हमारे लिए अच्छे से ग्रोह होंगे और उम्मीद करते हैं कि अच्छे से फ़लेंगे तो फिलाल अभी हम यहां से पत्ता गोभी उखारते हैं यह गांट गोभी है और कुछ लंबे तरीके सदीक राइस का पत्ती यह देखिए और पत्ता गोभी का आप यह कुछ जादा ही लंबा है और चौड़ा है लेकिन यह चोटा है लेकिन लंबा है थोड़ा सा यह गोल शेफ में हैं तो हम गोल से पला यह पत्ता गोभी लिकर जाएँगे तो बड़ा बड़ा जो पौदा है उसे पहले उखारते हैं क्योंकि इनमें अब पति आने वाली हैं पत्कियों का गुच्छा बनाने वाले हैं ठीक है तो बड़े-बड़े को पहले लेकर चलेंगे ताकि इनका नुक्सान नहों और जितनी भी जगा है पौधा लगाने के लिए उसका भी उप्योग हो जाए तो चलिए उखाडते हैं दर्शकों फिलाल अभी हम इतने पौधों को लेकर जाते हैं ये 30 से 35 पौधे होंगे ये से पहले लगाते हैं फिर और टाइम मिल जाएगा तो हम और उखाड़ने आजाएं अभी सभी चीज़ें अपने पास आ चुकी है ये गुभी का पौधा ठीक पहले करना क्या है ये कुदाली पकड़ना है और इस लाइन से खोते जाना है यहां से ऐसे इस लाइन में आज दर्शकों मैं अपने बगिचे में सिर्फ अकेला हूँ तो जब मैं अकेले रहता हूँ तो कुछ जाद ही अजादी मिल जाती है मेरे को मुझे जब भी मन लगता है तभी काम करता हूँ और पिताजी या फिर जितने काम करने वाले रहते हैं दो तीन वो रहते हैं तो मुझे दो बजे तीन बजे से काम करना पड़ता है अगर मैं नहीं करूँगा तो लोग भी नहीं करेंगे इसलिए साथ में या करवाना देख मों और नसंग हूं देखते रहे हैं तो आप देखे आज मैं अकेलर हूं तो आप लोगों से मस्त बातें करते करते कि अ loud करें holdsता लगा रहा हूं कि को भूभू हनु ना कि लगती आटा को सबढुन नियुद को रहे हैं si तो देखिए ऐसे लगाते रहते हैं हम पौधा अब कल के डेट में अच्छे से हो जाएंगे अभी थोड़ा सा मुर्जा जाते हैं लेकिन रात तो क्या है कि ओस वगेरा गिरते रहता है और कल पर सुबारिस हुई थी तो इने में कोई दिक्कत नहीं है पानी वनी की अब रात यहां नीचे और अच्छे से पकड़ने लग जाएगा यहां बेसिकली अपने बगीचे में ना पानी की समस्या है यहां पे अपने बगीचे में तीन-तीन चर-चर बोर खुदाई हो चुका है लेकिन सिर्फ अभी एक ही बोर चल रहा है उसमें भी पानी कम है ऐसा नहीं कि में पानी जाधा आ रहा है। सिर्फ आ और वह पानी भी सापनी है याँ तंकी के पास जो पानी समस्या पानी सार्फ पानी या जाता है और यह दा बीखड़ा हुआ है और हम पानी पी नहीं पा रहा है हैं तो यह चीजें अगर बन जाती हैं कल के डेट में तो मुझे काफी अच्छा लगेगा और घर वालों को भी अच्छा लगेगा ऐसा नहीं कि मुझे इस फिर्फ अच्छा लगेगा और देखिए कुछ इस तरीके से मैं कुदाल चला रहा हूं दो शकूं इसमें खाद पहल हूं तो क्या दिक्कात है थोड़ा थोड़ा करके डाल दे रहे हैं इतना खाट डालेगा अच्छा है और बढ़िया है बड़े-बड़े पोधों को पहले लगा देते हैं और दुरसक हूं अगर आप मेरे चैनल में नए है ना तो प्लीज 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 मेरे चैनल को सब करिए ठीक है यह चीज बिल्कुल मत भूलिए बहुत दिन हो चुकि हमें बोला नहीं था लेकिन आज बोल रहा हूं प्लीज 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और चैनल को जल्दी ग्रो करवाईए ठीक है तो चलिए हम अभी फटा-पट से यह पौधा लगाने वाला काम कंप्लेट करते हैं है ना बहुत सारी बातचीत हो रही है आप लोगों से है ना क्या है मैं जब अकेला रहता हूं फ्रीडम मिलती है मुझे तो कुछ ऐसा ही होता है मैं बातचीत में ज्यादा हो जाता हूं बाते करते रहता हूं करते रहता हूं रुकता ह ही नहीं है कि तांत होना पड़ेगा मुझे थोड़ा सहाना और गेप अच्छा रखे रहे हैं हम एक हांत लगभग काधी दे रहे हैं है क्या है कि अब यह अच्छे से बड़े होंगे तो इन में इतना बड़ा बड़ा तो कम से कम पतियां पतियों का गुच्छा आएगा तो और गेप देना ज़रूरी है ताकि यह अच्छे से बड़े हूं कि पास पास भी नहीं करना है कि अग्यों क्या है ऐसे मिट्टी के संपर्क में रहने में मुझे काफी ज़्यादा मज़ा आता है अगर दिन भर में मैं एक मिनट भी अगर मिट्टी के टश में ना रहूं तो मुझे अजीब सा लगता है कि मैं किस दुनिया में हूं कम से कम एक मिनट एक मिनट ऐसे मिट्टी के टश में आ जाओं चाहे नंगे पैर चाहे हाथ से चाहे कुछ भी है ना वह दूसरा मैटर है कर देखिए यहां पर सिर्फ एक आलू को पौधा है तुर्ड़ आइसा निए बहूत जादा कानधव आगया होगा छोटे छोटे सिर्फ छोटे-छोटे कानध मूंगे के तु काट डाल दो यो यो यू मेरोको लग रहा है आप वीडियो बहुत लंबा चोड़ा जाने वाला है आना क्योंकि मैं इतना बात्चीत कर रहूं आप लोगों से बात्चीत के सांथ सांथ यह काम भी चल रहा है यह कि अब मैं चुप चाप लगाता हूं इसको ठीड़ हुआ है यह दो अब अब भी पांच बचके पांच मिनट हो रहे हैं और देखिए हमने जितना गोभी को पॉदल आया था ना उसे हम यहां पर लगा लगा दिया है एक दो तीन चार पॉदल लगा दिया है अब कल की डेट मीधर लगाएंगे ठीक है और दर्शकों कुछ इस तरीके से रहा आज का काम कहीं बाहर गाउं जाने अच्छा लगा और मुझे पूरी उमीद है कि आप लोगो भी मेरा ये वीडियो काफी अच्छा लगा होगा ठीक है तो चलिए दर्शकों अब वक्त हो चला है हमारा घर जाने का क्योंकि घर वाले बाहर गए हुए हैं घर में कोई नहीं है तो हमें जल्दी जाना पड़ र प्सकता लगा जटतसते हैं घर जपक्तों अच्चार झाले जा तो हमारा ये भाले तर्शकों अपक्तों और में कि आपकारतश।